जय हिंद दोस्तों, all INDIAN JOBS में आपका स्वागत है। तो आज हम बात करने वाले हैं मॉडल सेट 10 के सेकंड फेज, यानी आपको मैं बता दूं इसका फर्स्ट स्टेप आपने Test series दे दिए है, तो ये आपको Test series दूसरा है 10 का। हम पर डे आपको आपसे इसमें जितने भी सेट होते हैं, मैं हर सेट मॉडल सेट में 4 सेट आपको लेकर आते हैं, किसी में 25 क्वेश्चन, कहीं में 24 या 26 क्वेश्चन पर सेट में आपको इसी टाइप के क्वेश्चन रहेंगे। तो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं मॉडल सेट 10 के बारे में। तो बिना देरी किए चलते हैं वीडियो की ओर। अगर कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट करके बताएं, मैं उसको जल्द से जल्द आपको कोशिश करूंगा सुलझाने की। तो चलिए फ्रेंड, ले चलते हैं वीडियो को, और कोई भी डाउट हो तो जरूर कमेंट करें, चैनल जरूर सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक जरूर कर दें। तो फ्रेंड, जैसे कि मैं बता दूं, Test series शुरू से करने से पहले हमने आपको दो रूल रखे हैं, जो रूल को आपको पालन करना पड़ेगा। पहला रूल कि अगर आपको 26 का आंसर आपको पता है, 26 नंबर आंसर आपको पता है, जब 26 का क्वेश्चन मैं करते हैं, जैसे भारत का योजना आयोग है क्या है, तो इसके बारे में आपको पता है, इसका राइट आंसर आपको पता है, तो क्या करना है, 26 लिखकर इसका राइट आंसर जो आपको पता है, ए है, बी है, सी या डी, कमेंट करके बताना है। इससे क्या होगी कि आपकी जो होगी क्वेश्चनों की रिवाइज होती जाएगी। और सेकंड, आपको मैं इस हर सेट में एक या दो क्वेश्चन कंपलसरी छोड़ देता हूं कि वो आप ही को आंसर बताना है। उससे आपको क्या लगेगी, आपकी तैयारी कहाँ तक है कि वो आप क्वेश्चन को टेकअप कर पा रहे हैं या नहीं। तो चलिए फ्रेंड, ले चलते हैं वीडियो की ओर। अगर कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट करके बताएं और चैनल जरूर सब्सक्राइब कर दे। और कोई भी जॉब का अपडेट चाहिए तो सबसे पहले आप तक कमेंट में लिखें, मैं उसको जल्द से जल्द वीडियो प्रोवाइड करूंगा। बिना देरी किए चलते हैं वीडियो की ओर। हम पहले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। पहला नंबर क्वेश्चन हमारा 26। इसके पहले मैं पिछले 25 क्वेश्चन आपको प्रोवाइड कर दिया हूँ। तो 26 नंबर क्वेश्चन है, भारत का योजना आयोग है, ठीक है, option number A, B, C या डी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, एक स्थान एक असर्वाधिक नियाकाय। नेक्स्ट और दूसरा क्वेश्चन को चलते हैं। लोकतंत्र विकेंद्रीय का आशय है, option number A, B, C या डी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अस्थाई सरकार। हम बात करते हैं नेक्स्ट और अगला क्वेश्चन, भारत में प्रत्यक्ष लोकतंत्र का उदाहरण क्या है? Option number A, B, C या डी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ग्राम सभा। नेक्स्ट और अगला क्वेश्चन है हमारे, निम्नलिखित भारतीय राज्यों में से किस राज्य की कोई समुद्री सीमा नहीं है? Option number A, B, C या डी।
इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, Rajasthan. Lonar झील कहाँ स्थित है? Option number A, B, C या डी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, महाराष्ट्र। हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन और अगले क्वेश्चन की ओर। दो नदियों के बीच उपजाऊ जमीन को कहते हैं, क्या कहते हैं? Option number A, B, C या डी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, दोआब। नेक्स्ट और अगला क्वेश्चन है हमारा, किस राज्य में राष्ट्रीय उद्यान वैली ऑफ फ्लावर्स स्थित है? Option number A, B, C या डी। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, Uttarakhand. Next और अगला क्वेश्चन क्वेश्चन है, पचमढ़ी जल जीव संरक्षण क्षेत्र कहाँ स्थित है? Option number A, B, C या डी। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, Madhya Pradesh. Next और अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। भारत में लिग्नाइट का सबसे बड़ा उत्पादक कौन है? Option number A, B, C या डी। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, Tamil Nadu. Next और अगला क्वेश्चन करते हैं, रिहंद बांध परियोजना से किस राज्य की सिंचाई होती है? Option number A, B, C या डी। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, Uttar Pradesh और बिहार। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह कहाँ कहाँ पर स्थित है? Option number A, B, C या डी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मुंबई। हम बात करते हैं नेक्स्ट और अगला क्वेश्चन की ओर। आबादी की वृद्धि दर पर तात्पर्य है। Option number A, B, C या डी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, जन्म और मृत्यु दरों के बीच का अंतर। नेक्स्ट और अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत में सबसे घनी आबादी वाला राज्य है कौन है? Option number A, B, C या डी। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, Bihar. Next और अगला क्वेश्चन क्यों चलते हैं, उनचालीस नंबर, पृथ्वी सूर्य से अपनी अधिकतम दूरी पर होती है। हम आपको डेट बता रहे हैं, क्या पूछ रहे अधिकतम दूरी, क्वेश्चन को याद रखिए, हम ऑप्शन दिखला रहे हैं। क्या पूछा है? पृथ्वी सूर्य से अधिकतम दूरी पर होती है। वो कौन कौन सा डेट है? तीस जनवरी को, बाईस दिसंबर को, बाईस सितंबर को और चार जुलाई को। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, चार जुलाई को। हम बात करते हैं चालीस नंबर, ग्रहण के दौरान पड़ने वाली छाया का सबसे काला भाग क्या कहलाता है बताना है। Option number A, B, C या डी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, प्रच्छाया। नेक्स्ट और अगला क्वेश्चन हमारा निकल के आया, वायुमंडल, वायु में नाइट्रोजन का प्रतिशत कितना होता है? ये आपको कमेंट करके बताना होगा कि इसका राइट आंसर क्या है। ये आपका ऑप्शन नंबर एक, क्वेश्चन नंबर इकतालीस है। इकतालीस का आंसर क्या है अगर आपको इकतालीस लिख देना है और ए बी सी या डी जो भी आंसर है आप कमेंट करके बताइए इसका राइट आंसर क्या होने वाला। चलिए नेक्स्ट और अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट और अगला क्वेश्चन हमारा, स्वेज नहर किसके और किसको जोड़ता है? किस किसको जोड़ता है? Option number A, B, C या डी। स्वेज नहर किसको जोड़ता है ये आपको बताना है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, भूमध्य सागर और लाल सागर को जोड़ता है। हम नेक्स्ट और अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। विश्व में ऊन का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? ऊन का सबसे बड़ा उत्पादक, जहां ऊन सबसे ज़्यादा होती है, याद रखिए। चलिए हम ऑप्शन की ओर चलते हैं। ऑप्शन ए, बी, सी या डी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, चीन। ऊन का सबसे ज़्यादा उत्पादक कौन करता है? चीन। हम बात करते हैं नेक्स्ट और अगले क्वेश्चन के। भारतीय वायुसेना को निम्नलिखित में से किस देश से पहली अपाचे हेलीकॉप्टर प्राप्त हुई? Option number A, B, C या डी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, संयुक्त राज्य अमेरिका। हम बात करते हैं नेक्स्ट और अगले क्वेश्चन की नंबर से। निम्नलिखित में से वह कौन व्यक्ति है जिनमें नोबेल पुरस्कार और भारत रत्न दोनों ही प्राप्त किए गए हैं? Option number A, B, C या डी। आपको बताना है जो नोबेल पुरस्कार और भारत रत्न दोनों उसको प्राप्त हुए हैं, ये बताना है। नाम ठीक से देख लीजिए। पहला ऑप्शन ए महात्मा गांधी, दूसरा रविन्द्रनाथ टैगोर, तीसरा मदर टेरेसा और चौथा पंडित जवाहरलाल नेहरू। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, Mother Teresa को नोबेल पुरस्कार और भारत रत्न दोनों ही प्राप्त हैं। इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा? Option number C, Mother Teresa. हम बात करते हैं नेक्स्ट और अगले क्वेश्चन की ओर। निम्नलिखित में से किसने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेटर और बल्लेबाज ऑफ the year का सी ए आर टी 2019 का cricket ranking C R R अंतर्गत अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार जीता? Option number A, B, C A R D. ये हाल का क्वेश्चन है, आपको ज़रूर से ज़रूर पता होना चाहिए, इसलिए कि बीच में बहुत फेमस भी खिलाड़ी ये हुए थे, अभी भी फेमस है। हम बता दें आपको इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number B, Virat Kohli. हम बात करते हैं नेक्स्ट और अगले क्वेश्चन को। चौदहवीं चौदहवीं जी ट्वेंटी सम्मेलन 2019 निम्नलिखित में से किस देश में आयोजित हुआ? Option number A, B, C या डी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जापान। हम बात करते हैं नेक्स्ट और अगला क्वेश्चन की ओर। किसको सिक्किम सरकार के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया है? Option number A, B, C A R D. इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, A R Rahman. हम बात करते हैं नेक्स्ट और अगला क्वेश्चन की ओर। हमारा क्वेश्चन है I N S Kolkata Shakti में निम्नलिखित देशों में से किसके साथ ग्रुप सेल अध्ययन अभ्यास में भाग लिया? Option number A, B, C या डी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ये सभी। तो जापान भी लिया था, फिलीपींस भी था, संयुक्त राष्ट्र अमेरिका भी था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट और अगला क्वेश्चन हमारा है। नेक्स्ट और अगला क्वेश्चन आपके लिए है, निम्नलिखित में से कौन सा अजरबैजान ग्रां प्री जीता? Option number A, B, C A R D. तो आपको इसको क्वेश्चन का उसी प्रकार जो आगे क्वेश्चन आपको छोड़ा गया था उसी प्रकार इस क्वेश्चन को भी 50 का राइट आंसर आपको पता है, ए, बी, सी या डी। आपको कमेंट करके बताना होगा कि इसका राइट आंसर क्या है। तो फ्रेंड आज का टेस्ट से समाप्त होता है। जल्द से जल्द आपको अगर कोई भी डाउट हो तो कमेंट कर दें, मैं उसको जल्द से जल्द आपको प्रोसीड करूंगा कि उससे बेहतर आपको बता सकूं। और आपको कोई भी डाउट हो तो कमेंट करके जरूर बताएं। जब तक लिए जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम, आपका दिन शुभ हो।